हर हर महादेव, सभी को सादर प्रणाम मित्रों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका मित्र कमल किशोर। तो मित्रों, जानते हैं आज गोमती चक्र के बारे में। शास्त्रों में गोमती चक्र को बहुत शुभ आध्यात्मिक शैल पत्थर एवं भगवान श्री कृष्ण के सुदर्शन चक्र का सूक्ष्म स्वरूप माना गया है। यह पवित्र गोमती नदी में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। मान्यता है यह जिस घर में भी रहता है वहाँ सुख और समृद्धि बनी रहती है और उस घर में लक्ष्मी जी का वास रहता है। आप जानते हैं गोमती चक्र को सिद्ध कैसे करें। अक्षय तृतीया या शरद पूर्णिमा को ग्यारह या इक्कीस गोमती चक्र लेकर महालक्ष्मी के किसी भी एक मंत्र का जाप करें। ओम श्री श्रेय नमः, ओम महालक्ष्मीये नमः में से किसी भी मंत्र का ग्यारह या इक्कीस मालाओं का जाप करके सिद्ध करें। अगले दिन अपने धन के स्थान में तिजोरी या गल्ले में रखें। घर में धन का चक्र ठीक चलता रहेगा। गोमती चक्र के फायदे। गोमती चक्र समृद्धि, खुशी, अच्छा स्वास्थ्य, धन, मन की शांति और बुरे प्रभावों से बचाता है। रोग के इलाज में सहायता, अधिक चेतना, बेहतर भक्ति, समाज में प्रतिष्ठा, वित्तीय विकास, एकाग्र, व्यापार में वृद्धि और पूजा की शक्ति देने में बहुत सहायक है। उम्मीद करता हूँ हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। मित्रों, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आपके समक्ष जल्द प्रस्तुत होंगे एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। इष्टदेव सदा सहाय हो।